हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं एकदम स्वस्थ होंगे, एकदम मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर रहे होंगे। Welcome to my YouTube channel TriStar classes. इस बीच में आपकी लगभग तीन से चार दिन क्लास नहीं हो पाई, ठीक है। चलिए आज ता, तारीख तेरह मई 2022, आज के सेशन में हम लोग 12 मई की करंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा सब कुछ, TriStar classes guidance toward success daily current affairs 12 मई 2022, ठीक है। चलिए आइए आज के सेशन में हम लोग स्टार्ट करते हैं करंट अफेयर्स के बारे में, ठीक है। चलिए आइए, हमारा आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मई 2022 में चारा बीजाई योजना शुरू की है? First question, question is very important for all competitive exams, ठीक है। किस राज्य सरकार ने, किस स्टेट गवर्नमेंट ने मई 2022 में चारा बीजाई योजना शुरू की है? ये शुरू की है बच्चों हरियाणा स्टेट गवर्नमेंट ने। हरियाणा की राज्य सरकार ने चारा बीजाई योजना शुरू की है, ठीक है। चारा बीजाई योजना में है क्या कि बच्चों हरियाणा के कृषि मंत्री, हरियाणा के एग्रीकल्चर मंत्री कौन है? हरियाणा के एग्रीकल्चर मंत्री, हरियाणा के एग्रीकल्चर मंत्री जेपी दलाल ने इस योजना की शुरुआत की है, ठीक है। हरियाणा के कृषि मंत्री जेपी दलाल ने इस योजना की शुरुआत की है। चारा बीजाई योजना है क्या? यदि कोई किसान, यदि कोई किसान गौशाला के आसपास 10 एकड़ तक, तक चारे की खेती करता है और आपसी सहमति से उन्हें उपलब्ध कराता है तो राज्य सरकार ऐसे किसानों को दस हजार रुपए प्रति एकड़ की दर से वित्तीय सहायता प्रदान करेगी। ये जो सहायता प्रदान करेगी गवर्नमेंट, ये सीधे किसानों के बैंक खाते में डायरेक्ट ट्रांसफर की जाएगी, ठीक है बच्चों, डीबीटी के माध्यम से डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के जरिए, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, हरियाणा के राज्य, हरियाणा राज्य सरकार ने चारा बीजाई योजना शुरू की है। उद्घाटन करता यानी कि शुरुआत करने वाले कौन है? किसके? कृषि मंत्री हरियाणा के जेपी दलाल ने इस योजना की शुरुआत की है। है क्या चारा बीजाई योजना? यदि कोई किसान गौशाला के आसपास 10 एकड़ तक चारे की खेती करता है और आपसी सहमति से उन्हें उपलब्ध कराता है तो राज्य सरकार ऐसे किसानों को दस हजार रुपए प्रति एकड़ की दर से फाइनेंशियल सपोर्ट प्रदान करेगी। ये फाइनेंशियल सपोर्ट किसानों के सीधे बैंक खाते में डायरेक्ट बेनिफिट यानी कि डीबीटी के माध्यम से गवर्नमेंट सीधे उनके बैंक खाते में ये धनराशि हस्तांतरण करेगी। ठीक है बच्चों? जी। पहला क्वेश्चन हमारा हो गया। ठीक है? जी। इसको हम हाईलाइट कर देते हैं, जो क्वेश्चन होते जाते हैं इसको हम हाईलाइट करते जा रहे हैं। ठीक है? चलिए। ये देखिए, हमने हाईलाइट कर दिया है इस क्वेश्चन को। ठीक है? तो पहला क्वेश्चन हमारा हाईलाइट हो चुका है, क्योंकि ये हमने क्वेश्चन को कर लिया, कंप्लीट कर लिया। ठीक है? आइए सेकंड क्वेश्चन पढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या है? ठीक है? Question number second, who has been taken over as the additional charge of the post of chairman and managing director of RailTel Corporation of India Limited RCIL। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को हम हाईलाइट कर देते हैं। ठीक है जी, आइए क्वेश्चन क्या है, who has been taken over as the additional charge of the post of chairman and managing director of RailTel Corporation of India Limited। यानी कि क्वेश्चन क्या कहना चाहता है, RailTel Corporation of India Limited के चेयरमैन और एमडी यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर का एडिशनल चार्ज किसे मिल गया है। ठीक है, ये मिला है अरुणा सिंह को। अरुणा सिंह को आरसीआईएल का चेयरमैन और एमडी का एडिशनल चार्ज दिया गया है। ठीक है, अरुणा सिंह है क्या कि अरुणा सिंह प्रेजेंट में ये एडिशनल मेंबर टेलीकॉम है रेलवे बोर्ड में। ठीक है, रेलवे बोर्ड में अरुणा सिंह प्रेजेंट में ये एडिशनल मेंबर है टेलीकॉम की। ठीक है, अरुणा सिंह क्या है कि ये ए उन्नीस सौ पचासी बैच की Indian Railway Service of Signal Engineers हैं। ठीक है, Indian Railway Service of Signal Engineers की एक उन्नीस सौ पचासी बैच की एक ऑफिसर है, अधिकारी हैं। ठीक है, RailTel Corporation of India Limited के बारे में बात करेंगे। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर इंडिया पे है। इसकी स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना हुई 26 सितंबर 2000 को। 26 सितंबर 2000 को RailTel Corporation of India Limited की स्थापना हुई। इसके चेयरमैन कौन है और एमडी कौन है? अभी हमने बताया कि चेयरमैन और MD RailTel Corporation of India Limited का किसे एडिशनल चार्ज दिया गया है? अरुणा सिंह को। ठीक है, ऑनर इसके कौन है, मालिक कौन है? इसके मालिक है इंडियन रेलवे। ठीक है, ध्यान रखेंगे, इस क्वेश्चन को भी मैंने बोल्ड कर दिया। ठीक है, चलिए तो ध्यान रखेंगे बच्चों, जितने भी क्वेश्चन आज के सेशन में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, question number third, स्क्रीन जल्दी जल्दी कुछ स्लाइड हो रही है, ठीक है। Question number third, Which bank has partnered with Worldline India to digitize e-challan system in May 2022? मई 2022 में किस बैंक ने वर्ल्ड लाइन इंडिया के साथ पार्टनरशिप कर लिया है ई चालान सिस्टम को डिजिटाइज करने के लिए? ई चालान सिस्टम को डिजिटाइज करने के लिए किस बैंक ने वर्ल्ड लाइन के साथ पार्टनरशिप कर लिया है? बैंक ऑफ इंडिया ने। बैंक ऑफ इंडिया ने वर्ल्ड लाइन के साथ पार्टनरशिप कर लिया है ई चालान सिस्टम को डिजिटाइज करने के लिए। ठीक है बच्चों, जी बिल्कुल। बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर के बारे में बात कर लेते हैं। बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर मुंबई में है। कहाँ है मेरे प्यारे बच्चों? मुंबई पे है। इसके फाउंडर कौन है? इसके फाउंडर बैंक ऑफ इंडिया के हैं राम नारायण रुइया। राम नारायण रुइया इसके क्या है बच्चों? फाउंडर हैं। इसकी स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना हुई 7 सितंबर 1906 को बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई मेरे प्यारे बच्चों। ठीक है जी। एमडी और सीईओ कौन है? एमडी और सीईओ बैंक ऑफ इंडिया के अतानु कुमार दास हैं बच्चों। ठीक है, कौन है? अतानु कुमार दास। वर्ल्ड लाइन है क्या कि एक पेमेंट सर्विसेज फर्म है। ठीक है, वर्ल्ड लाइन एक पेमेंट सर्विसेज फर्म है जिसने कि बैंक ऑफ इंडिया के साथ पार्टनरशिप करके ई चालान सिस्टम को डिजिटाइज करेगा। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को भी हम हाईलाइट कर देते हैं, बोल्ड कर देते हैं, because ये क्वेश्चन हमने क्लास में कर लिया। ठीक है, पढ़ लिया। तो ध्यान रखेंगे वर्ल्ड लाइन के साथ बैंक ऑफ इंडिया ने पार्टनरशिप किया है ई चालान सिस्टम को डिजिटाइज करने के लिए। ठीक है जी मेरे प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है prime minister Narendra Modi, prime minister Narendra Modi is participating in the second global blank on 12 May 2022। ठीक है, चलिए इसको भी मैंने क्वेश्चन को बोल्ड कर दिया है आपके लिए। क्वेश्चन कह रहा है कि prime minister Narendra Modi is participating in the second global blank on 12 May 2022, यानी कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 मई 2022 को दूसरे वैश्विक, दूसरे वैश्विक में भाग ले रहे हैं। किस वैश्विक में भाग ले रहे हैं? ये ले रहे हैं कोविड समिट, यानी कि कोविड शिखर सम्मेलन में। ठीक है, कोविड शिखर सम्मेलन में भारत के प्रधानमंत्री दूसरे वैश्विक में भाग ले रहे हैं बच्चों। ठीक है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 मई 2022 को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन के निमंत्रण पर दूसरे वैश्विक कोविड शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। ठीक है बच्चों, ओके, तो ध्यान रखेंगे, इसको भी हम बोल्ड कर देते हैं। ठीक है, तो prime minister Narendra Modi participate भाग ले रहे हैं दूसरे वैश्विक कोविड शिखर सम्मेलन पे। ठीक है बच्चों, जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन के निमंत्रण पर दूसरे वैश्विक कोविड शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी। ठीक है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी स्पीच भी डिलीवर करेंगे किस थीम पर? Preventing pandemic fatigue and prioritising preparedness. ठीक है, इस टिप्पणी पर अपनी वो क्या करेंगे बच्चों, स्पीच भी डिलीवर करेंगे। ठीक है, ध्यान रखेंगे। Question number five, who is the author of the book The Struggle for Police Reforms in India released in May 2022? ठीक है बच्चों, मई 2022 में the struggle for police reforms in India book release की गई है। इसके लेखक कौन है और साथ में ये भी हम आपसे क्वेश्चन इसमें कर रहे हैं कि किसने इस किताब को रिलीज किया है, इस किताब के लेखक कौन है? The struggle for police reforms in India, इसके लेखक है प्रकाश सिंह। प्रकाश सिंह कौन है? ये भूतपूर्व यानी कि पूर्व आईपीएस ऑफिसर है। पूर्व आईपीएस ऑफिसर प्रकाश सिंह इस पुस्तक के लेखक हैं। इस पुस्तक को रिलीज करने वाले वाइस प्रेसिडेंट उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने इस किताब को रिलीज किया है। ठीक है, चलिए, बहुत अच्छी बात, बहुत खुशखबरी की बात, शानदार। आगे बढ़ते हैं इसी क्रम पे क्वेश्चन नंबर सिक्स, किसने स्थानीय भाषा के साहित्य को समर्थन और प्रोत्साहन देने के लिए कलाम वेबसाइट लॉन्च किए? देखिए, इस क्वेश्चन को भी मैं ब्लू से हाईलाइट करता हूं, जब हमारा क्वेश्चन हो जाएगा तब इसको हम येलो से बोल्ड कर देंगे। किसने स्थानीय यानी कि लोकल लैंग्वेज के साहित्य को समर्थन और प्रोत्साहन देने के लिए कलाम वेबसाइट लॉन्च की है? ये किया है बच्चों ओम बिरला। ओम बिरला कौन है? लोकसभा स्पीकर है। ठीक है, लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला है। ठीक है, लोकसभा में कितनी सीटें हैं? लोकसभा में 543 सीटें हैं। स्पीकर इसके कौन है? ओम बिरला है। सेक्रेटरी जनरल कौन है यहाँ के? ठीक है, लोकसभा के सेक्रेटरी जनरल कौन है? Utpal Kumar Singh. One liner question exam में बहुत पूछ लेता है, लोकसभा के सेक्रेटरी जनरल कौन है? उत्पल कुमार सिंह। लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला। सीट कितनी है लोकसभा में? 543 से। ठीक है बच्चों, चलिए इस क्वेश्चन को भी हम लोगों ने कर लिया, इसलिए इसको भी हम बोल्ड करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, इसको भी मैं बोल्ड करता हूँ। देश भर में, देश भर में कार खरीद प्रक्रिया को यानी कि कार परचेजिंग प्रोसेस को सरल बनाने के लिए किस बैंक ने एक्सप्रेस कार लोन लॉन्च किया है? देश भर में कार खरीद प्रक्रिया को सरल बनाने के लिए किस बैंक ने एक्सप्रेस कार लोन लॉन्च किया है? एचडीएफसी बैंक ने। ठीक है बच्चों, एचडीएफसी बैंक ने देश भर में कार खरीद प्रक्रिया को सरल बनाने के लिए एक्सप्रेस कार लोन लॉन्च किया है। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, जी बिल्कुल सही। एचडीएफसी का फुल फॉर्म आपको पता है बच्चों? नहीं पता होगा। चलिए हम बताते हैं। एचडीएफसी का फुल फॉर्म है housing development finance corporation limited. ठीक है, housing development finance corporation limited. इस बैंक ने देश भर में कार खरीद प्रक्रिया को सरल बनाने के लिए एक्सप्रेस कार लोन लॉन्च किया है। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को भी हम हाईलाइट कर देते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। Question number eight, who has been appointed as the Chief Election Commissioner of the Election Commission of India with effect from 15 May 2022? ठीक है, 15 मई 2022 से चीफ इलेक्शन कमीशन किसे नियुक्त किया गया है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में। ठीक है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का चीफ इलेक्शन कमिश्नर किसे नियुक्त किया गया है? ये किया गया है राजीव कुमार को। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, राजीव कुमार को चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट किया गया है। ठीक है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का। ठीक है, चुनाव आयोग का chief election commissioner Rajiv Kumar को अपॉइंट किया गया है। ये अपॉइंटमेंट किसके द्वारा की गई है? प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद के द्वारा ये अपॉइंटमेंट की गई है। आइए जानते हैं राजीव कुमार की प्रोफाइल कैसी है। ठीक है, हमारे new chief election Rajiv Kumar, Rajiv Kumar ये हैं बच्चों। ठीक है, ठीक है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा राजीव कुमार। ठीक है, हमारे ये न्यू चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं। ठीक है, ओके मेरे प्यारे बच्चों, जी बिल्कुल।
तो बच्चों समझ में आया? बी जी। 15 मई 2022 से भारत के चुनाव आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में राजीव कुमार को नियुक्त किया गया है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। 14 मई 2022 को मौजूदा इस समय प्रेजेंट में मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्र को पद से हटाने के बाद वह 15 मई 2022 को राजीव कुमार इस पद पे आ जाएँगे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पद पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के, ठीक है। ये अपॉइंटमेंट भारत के राष्ट्रपति राम राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा की गई है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, when is international nurses day celebrated? International nurses day कब हर साल मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 12 मई को। 12 मई को हर साल इंटरनेशनल नर्सेस डे मनाया जाता है। ये दिन किस दिन को रिमार्क्स करता है? ये बताता है कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल के बर्थ एनिवर्सरी के दिन के लिए ये दिन रिमार्क्स किया जाता है, ठीक है। British nurse and social reformer who dedicated her life to the improvement of the health sector. British nurse और सोशल रिफॉर्मर, समाज सुधारक, जिन्होंने अपने पूरे जीवन को हेल्थ सेक्टर को सुधारने में ही समर्पण कर दिया, ठीक है। वो बर्थ एनिवर्सरी फ्लोरेंस नाइटिंगेल के डे मार्क्स के दिवस इंटरनेशनल नर्सेस डे मनाया जाता है बच्चों, ठीक है। इंटरनेशनल नर्सेज डे 2022 की थीम के बारे में बात कर लें, इसकी थीम है a voice to lead, a voice to lead, invest in nursing and respect rights to secure global health, ठीक है। इंटरनेशनल नर्सेज डे हर साल 12 मई को मनाया जाता है। ये दिन किसको प्रेषित करता है? फ्लोरेंस नाइटिंगेल के बर्थ एनिवर्सरी के रूप में, ठीक है, जो कि ब्रिटिश नर्स और समाज सुधारक थी, जिन्होंने अपना पूरा जीवन हेल्थ सेक्टर को सुधारने में और उसी में पूरा समर्पण करने में पूरा गुजार दिया। इस बार की थीम क्या है 2022 की? A voice to lead, nurses a voice to lead, invest in nursing and respect rights to secure global health, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की ओर, इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन। पीएम नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री Narendra Modi will launch the startup policy of which state in May 2022 बच्चों, ठीक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मई 2022 में किस राज्य की स्टार्टअप नीति का शुभारंभ करेंगे? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मई 2022 में किस राज्य की स्टार्टअप कंपनी का नीति का शुभारंभ करेंगे? ठीक है, ये करेंगे बच्चों मध्य प्रदेश की। कहाँ पे करेंगे बच्चों? मध्य प्रदेश की स्टार्टअप पॉलिसी को ये क्या करेंगे? लॉन्च करेंगे, ठीक है। वह तेरह मई 2022 को, तेरह मई 2022 को इंदौर में हो रहे मध्य प्रदेश स्टार्टअप कॉन्क्लेव के दौरान स्टार्टअप समुदाय को भी संबोधित करेंगे मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। वह मध्य प्रदेश स्टार्टअप पोर्टल भी लॉन्च करेंगे, जो स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देने में क्या करेगा? मदद करेगा, ठीक है। बिल्कुल सर। चलिए इसको भी हम हाईलाइट कर देते हैं। आइए एक बार क्वेश्चन को फटाफट रिवाइज कर लेते हैं, जितने क्वेश्चन अभी हमने इस सेशन में आज के पढ़ा, ठीक है। पहला हमने क्वेश्चन बताया कि किस राज्य सरकार ने चारा बीजाई योजना शुरू की है? हरियाणा सरकार ने। हरियाणा के कृषि मंत्री जेपी दलाल ने इस योजना की शुरुआत की है। इसमें है क्या कि यदि कोई भी किसान गौशाला के आसपास 10 एकड़ तक चारे की खेती करता है और आपसी सहमति से उन्हें उपलब्ध कराता है तो राज्य सरकार ऐसे किसानों को दस हजार रुपए प्रति एकड़ की दर से वित्तीय सहायता प्रदान करेगी। ठीक है बच्चों, चारे की खेती करेगा किसान, गौशाला के आसपास, गौशाला में जितनी भी गायें होंगी तो सभी गायों को क्या आएगा बच्चों, यहाँ से चारा आएगा, ठीक है। चारे की फसल कौन करेगा? इस करेंगे किसान बच्चों, ठीक है, हरियाणा सर, हरियाणा राज्य के किसान। अगला है RailTel corporation of India limited के चेयरमैन और एमडी किसे नियुक्त किया गया है? अरुणा सिंह को। किसको नियुक्त किया गया बच्चों? अरुणा सिंह को। अरुणा सिंह है कौन? उन्नीस सौ पचासी बैच की Indian railway service of signal engineers अधिकारी है बच्चों, ठीक है। प्रेजेंट में ये एडिशनल मेंबर है रेलवे बोर्ड में, ठीक है, टेलीकॉम के रूप में। RailTel corporation of India limited के बारे में हमने बताया, इसका हेडक्वार्टर इंडिया पे, इसकी स्थापना 26 सितंबर 2000 को हुई है। चेयरमैन एमडी हमने बताया अरुणा सिंह। इसके मालिक कौन है? इसके मालिक इंडियन रेलवे, ठीक है। इंडियन रेलवे का क्या है बच्चों? ऑनर है। अगला क्वेश्चन नंबर थर्ड, किस बैंक ने वर्ल्ड लाइन के साथ पार्टनरशिप कर लिया है ई चालान सिस्टम को डिजिटाइज करने के लिए? बैंक ऑफ इंडिया ने, ठीक है बच्चों, बैंक ऑफ इंडिया ने। बैंक ऑफ इंडिया के बारे में बताया, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? इसका हेडक्वार्टर मुंबई पे। इसके फाउंडर कौन है? राम नारायण रुइया। इसकी स्थापना 7 सितंबर 1906 को हुई। एमडी और सीईओ कौन है इसके? अतानु कुमार दास बच्चों, ठीक है जी, बिल्कुल सही सर। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भाग ले रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं दूसरे वैश्विक कोविड समिट पे, यानी कि दूसरे वैश्विक कोविड शिखर सम्मेलन पे भारत के प्रधानमंत्री 12 मई 2022 को भाग ले रहे हैं, यानी कि ले चुके, कल ले चुके, ठीक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 मई 2022 को अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन के निमंत्रण पर दूसरे वैश्विक कोविड शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस थीम पर अपने एक स्पीच डिलीवर करेंगे, preventing pandemic fatigue and prioritising preparedness, ठीक है, बिल्कुल सही।
Question number five, who is the author of the book the struggle for police reforms in India released in May 2022? मई 2022 में the struggle for police reforms in India किताब रिलीज की गई है। इस पुस्तक के लेखक कौन है? प्रकाश सिंह। प्रकाश सिंह है कौन? भूतपूर्व यानी कि पूर्व आईपीएस ऑफिसर। इस पुस्तक को रिलीज करने वाले vice president M Venkaiah Naidu हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, किसने स्थानीय भाषा के साहित्य को समर्थन और प्रोत्साहन देने के लिए कलाम वेबसाइट लॉन्च की है? किसने लोकल लैंग्वेज के साहित्य को समर्थन और प्रोत्साहन देने के लिए कलाम वेबसाइट लॉन्च की है? ओम बिरला। ओम बिरला कौन है? लोकसभा के स्पीकर हैं। ठीक है, लोकसभा में कितनी सीटें हैं? लोकसभा में 543 सीटें हैं। स्पीकर ओम बिरला हैं, सेक्रेटरी जनरल उत्पल कुमार सिंह हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन के बात करेंगे, देश भर में कार खरीद प्रक्रिया को सरल बनाने के लिए किस बैंक ने एक्सप्रेस कार लोन लॉन्च किया है? एचडीएफसी बैंक ने। एचडीएफसी बैंक ने कार खरीद प्रक्रिया को सरल बनाने के लिए एक्सप्रेस कार लोन लॉन्च किया है। ठीक है, Who has been appointed as the Chief Election Commissioner of the Election Commission of India with effect from 15 मई 2022? 15 मई 2022 से chief election sorry election commission of India का chief election commissioner Rajiv Kumar को नियुक्त किया गया है। राजीव कुमार को नियुक्त किसने किया है? ये अपॉइंटमेंट भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा की गई है। ठीक है बच्चों, question number nine, when is international nurses day celebrated every year? International अंतरराष्ट्रीय नर्सेज दिवस हर साल कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 12 मई को। इस दिन किसको रिप्रेजेंट करता है? फ्लोरेंस नाइटिंगेल के बर्थ एनिवर्सरी के रूप में इस दिन को रिप्रेजेंट किया जाता है। फ्लोरेंस नाइटिंगेल ब्रिटिश नर्स थी और समाज सुधारक थी, जिन्होंने अपने पूरे जीवन को हेल्थ सेक्टर को सुधारने में ही लगा दिया था। थीम 2022 की क्या है इंटरनेशनल नर्सेज डे की? Nurses a voice to lead, invest in nursing and respect rights to secure global health. ठीक है, question number ten, PM Narendra Modi will launch the startup policy of which state in May 2022? मई 2022 में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस स्टार्टअप पॉलिसी नीति का उद्घाटन करेंगे? ठीक है, किस राज्य की स्टार्टअप पॉलिसी का उद्घाटन करेंगे? मध्य प्रदेश की। 13 मई 2022 को यानी कि आज इंदौर में हो रहे मध्य प्रदेश स्टार्टअप कॉन्क्लेव के दौरान स्टार्टअप समुदाय को भी संबोधित करेंगे। वह मध्य प्रदेश स्टार्टअप पोर्टल भी लॉन्च करेंगे, जो स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देने में मदद करेगा। बच्चों, तो कैसी लगी आपको आज की क्लास? आज के सेशन में हमारे इतने ही क्वेश्चन थे। कल फिर मुलाकात होती है नए क्वेश्चंस के साथ, नए जोश के साथ, नए उमंग के साथ। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, बने रहिए, कल फिर मुलाकात होती है आपसे। चलिए आज के सेशन को यहीं से ऑफ करते हैं। थैंक यू मेरे प्यारे बच्चों, धन्यवाद।